और जिसके पास पाच जानवर है वो कम से कम 20,000 रुपए मेना गोबर से और 10,000 रुपए मेना कौव यूरीन गोमुत्र से मिलाएगा तो कोई किसान देश में आत्मत्या नहीं करेगा उसी आधर पर ये ट्रैक्टर है और ये मेरा बहुत दिनों का सपना था ट्रांस्पोर्ट मंत्री होने के नाते भी कि हिंदुस्तान में हमारे किसानों की पैसे की बचत कैसी की जाए तो ये जो ट्रैक्टर हुआ है ये किसान को आत्मनिर भर बनाएगा आतमन्दिय पर इस प्रकार से है कि एक किसान जब ट्रैक्टर चलाता है साल बर तो जो दीन और राध ट्रांस्पोर्ट करता है उसका 3.3 लाक रुपे का डीजल साल में लगता है और जो केती में करता है वो कम से कम सवाजो दो से अई नाक रुपे का डीजल खरीता है तो इसमें डाइरेक्ट 55% सेविंग है यहने जो 3 लाख रुपे खर्चा आता था उसमें 1.5 लाख रुपे साल का बचा था है और आपने यह ट्रैक्टर अब धर्वेंदर जीन जब चालू किया तो देखा होगा इसमें डीजल का कोई धुआ नहीं है पॉलुशन नहीं है और यह कॉस्ट इफ्रेक्टिव है पॉलुशन प्रीव है तो आज इस ट्रैक्टर का सबसे पहले यह ट्रैक्टर आज आज आया इसमें मैंटेनेंस कॉस्ट भी कम है क्योंकि डीजल और पेट्रोल में जो होता है कारबन डॉक्षड आप सालफर आता है इसमें ओकोई यह तो मै 2012 में मैं ठ्रेडी किया था और जो जिद्ध मेरी थी उसमें पहला कि ट्रैक्टर मैं ने आकर उसके लिए पर्मिशन्स काफी लगी और यह छे मयने ट्रायल किया गया कि और अज इस ट्रेक्टर को अमने लांच किया मैं इसके लिए रॉक्ष यह जो यहां कम्पनी हमारें मा मुस्तूप गुपता और दूसरा टोमे सिटो जो अमिच शाहा इस कंपनी के मालिक है दोनों ने मिलकर इसको पूरा चेंज करके इसकी कीट और यह सब करके बदला इसके सभी प्रकार के अप्रूल लिए गए है और फिर इसके टेस्टिंग हुए है छे महने तक सब प्रकार की विगरस टेस्ट में जाने के बाद उसका सर्टिफिकेट अभी धर्मेंदर जी ने मुझे दिया है और वो भी इसके डिटेल्स आपके सामने आएंगे यह सबसे इंपोर्टन चीज है कि एर पूलूशन में इसके कारण कमी आएगी जो हमारा डिजल का ट्रैक्टर जितना प पूलूशन कम से कम पंदरा परसेंट रहेगा लगबग वो भी नहीं रहेगा क्योंकि हम लोग जो बायो सी एंजी दे रहे हैं यह बायो सी एंजी भी किसानों ने तयार किया हुआ है